नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK trading. तो दोस्तों, जो आपके सामने में हेडिंग दिख रहा है, इससे आप लोगों को एक अंदाज़ा तो हो ही गया होगा। एक बेहतरीन स्टॉक्स लेकर आपके सामने आप मैं आया हुआ हूँ। ये स्टॉक्स लगभग 21 साल का हो गया है, 21 साल का हो गया, that means अपने आप को इतिहास, हिस्ट्री को रिपीट करता हुआ ये स्टॉक अपने 21 साल के एज पे दोबारा से पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। एक बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, ज़्यादा बड़े प्राइस का स्टॉक नहीं है, लेकिन फंडामेंटली और टेक्निकली बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। साथ ही उसका जो बिजनेस है, बिजनेस भी काफ़ी बेहतरीन है। जैसे ही आपके सामने स्टॉक्स का नाम आएगा आप समझ जाएंगे, तब आप जान जाएंगे कि मैंने ये हेडिंग आखिर क्यों लिखा कि लड़का 21 साल का हुआ। तो चलिए देखते हैं वो कौन सा सॉलिड स्टॉक है जो MULTI YEAR RESISTANCE BREAKOUT कर रहा है आपके सामने में। अगर ये वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करिएगा, फीडबैक दीजिएगा। RK trading mobile आपको अगर डाउनलोड अभी तक नहीं किया तो डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही टेलीग्राम चैनल पर भी आपका स्वागत है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा स्टॉक 21 साल का हो गया है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक, साथ ही टेक्निकल चार्ट में बड़ा ब्रेकआउट, 21 साल का रेजिस्टेंस को ब्रेक करता हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए शुरुआत करता हूँ, उस स्टॉक्स के चार्ट पर लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों Trading टर्मिनल पे आया चार्ट पर, और यहाँ पे जो स्टॉक्स लगा रहा हूँ वो है आपके सामने में एनआईटी लिमिटेड। देखिए स्टॉक्स के नाम तो आपको पता चल गए कि एनआईटी लिमिटेड का स्टॉक है, लेकिन आप देखेंगे इसके नीचे में तो ज़बरदस्त इसने जो कलाकारी किया है, ज़बरदस्त कलाकारी किया है। मैं थोड़ा सा वॉल्यूम लगा देता हूँ, वॉल्यूम शायद विजुअल ऑर्डर सही है, वॉल्यूम यहाँ पे नीचे में। तो आज ये देखिए नीचे डेट है 28 दिसंबर 2021, एक बड़ा ब्रेकआउट एक अच्छे वॉल्यूम के साथ। लेकिन मैंने क्या बोला था कि लड़का बड़ा हो गया, 21 साल का हो गया। तो अभी मैं आपको इसके मंथली चार्ट पर लेकर आऊंगा और मंथली चार्ट को जैसे ही मैंने यहाँ क्लिक किया तो ये अभी आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर ये मंथली चार्ट शिफ्ट हो गया आपके सामने। ये जो बड़ी वाली रेड कैंडल देख रहे हैं ये 3 जनवरी 2000 का है, ये 3 जनवरी 2000 ईस्वी का ये कैंडल देख रहा है। और इसका हाई प्राइस अगर हम मार्क करते हैं तो इसका हाई प्राइस कितने का, 515 रुपए का इसका हाई प्राइस था। और बिल्कुल 515 रुपए। अब आप देखिए उसी जनवरी में ही, जनवरी में इसने जो यहाँ से एक रैली नीचे की साइड में स्टार्ट किया था उस प्राइस को वो 450 रुपए का था, और उसके पहले दो उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में स्टॉक ने उस प्राइस को पकड़ा था। यानी कि 21 साल पहले स्टॉक ने इस प्राइस को क्लेम किया था और 21 साल बाद आज स्टॉक ने इस प्राइस को ब्रेकआउट करके ऊपर में सस्टेन किया। मैं थोड़ा सा डीप कर देता हूं ताकि आपको और बढ़िया से पता चल जाए, दिख जाए। देखिए है ना, यहाँ पर ये है 2000 ईस्वी का कैंडल और आज आप देख रहे हैं 21 दिसंबर 2000 सॉरी 28 दिसंबर 2021 का कैंडल। तो टोटल 21 साल के बाद ये मुहूर्त, ये शुभ मुहूर्त आया है फिर से इसके नक्षत्र में, इस स्टॉक के नक्षत्र में। 21 साल बाद ये स्टॉक कितनी गिरावट, कितना रिसेशन, कितना झंझावात, कितना कितना तरह का इसने कठिनाइयों को सहा और फिर से अपने उस गौरव को प्राप्त कर गया। अब ये चूंकि 21 साल के बाद आया तो बड़ा हो के आया, जवान हो के आया, तो स्ट्रेंथ लेकर आया है। जवान आदमी तो ताकत लेकर आता है ना। यहाँ तक तो इसका बाल्यकाल चल रहा था, यहाँ नीचे में क्या चल रहा था, ये बाल्यकाल चल रहा था। यहाँ पहले देखिए बुढ़ापा था, बुढ़ापा से फिर दोबारा जन्म हुआ बच्चा में, बच्चा में फिर थोड़ा धीरे धीरे बड़ा हुआ, बड़ा से यंग माने जवान हुआ। अब जो है बहुत ताकत के साथ पूरा जवान आ चुका है, पूरा जवानी इस पे छा चुका है। तो डेली के चार्ट पे देखा जाए, चाहे मंथली के चार्ट पे, चाहे ईयरली चार्ट, किसी पे भी देखेंगे तो वॉल्यूम वाइज ये स्टॉक, अब वीकली में भी देखेंगे तो इसमें आपको वॉल्यूम यहीं से इकतीस जून से स्टार्ट हो गया था, सात जून से लगभग लगभग वॉल्यूम स्टार्ट हो गया था, जबरदस्त यहीं से सिग्नल इसने जनरेट कर दिया था। और अगर डेली के चार्ट पे आप देखते हैं ये स्टॉक, तो एक बड़ा ब्रेकआउट आज भी इसने वॉल्यूम ब्रेकआउट दिया हुआ है। आप नीचे यहाँ पे वॉल्यूम अगर लगाते हैं तो देखिए लगभग कितने का वॉल्यूम ब्रेकआउट है। जून मंथ से वॉल्यूम जो बना था आज उसने लगभग छह महीना के वॉल्यूम ब्रेकआउट को ये स्टॉक सस्टेन कर रहा है। स्टॉक का नाम क्या है, N I T limited, N I I T limited. जबरदस्त IT sector का स्टॉक है, फंडामेंटली टू गुड है, कहीं इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और जो भी इसके चार्ट देख रहे हैं तो इस चार्ट में भी बोलने को कुछ है ही नहीं। अब यहाँ पर क्या हो सकता है, क्या ये लेने लायक है या नहीं, आपके दिमाग में तो ये आ रहा होगा ना कि ये लेने लायक है कि नहीं। अभी देखते हैं, हम इसको एनालिसिस करते हैं। यहाँ पर स्टॉक्स ने एक रेंज बना लिया था, देखिए अपने हायर जोन के पास जाने पर जब इक्कीस साल का हो रहा था एक जोन बनाया था, उसके पहले भी इसने काफी मौके दिए यहाँ पे आपको लेने के लिए, काफी रिटेस्ट कर रहा था, काफी सस्टेन कर रहा था। स्टॉक का एनालिसिस जब आप करेंगे ना, डेली चार्ट खोल के देखेंगे ना सिस्टम पे, चार्ट सिस्टम अपने से ओपन करना पड़ेगा, कोई दूसरा आके नहीं करेगा। उसी तरह चार्ट अपने से देखना पड़ेगा, कोई दूसरा आके नहीं बताएगा आपको कि भाई ये चार्ट पे ये चीजें हो रही, आपको खुद से देखना। देखिए हम लोग खुद से देखते हैं तभी तो पता चलता है ना। तो वही चीज मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर एक बड़ा ब्रेकआउट आया और हो सकता है कि ये इक्कीस साल वाला पुराना इतिहास जो पाँच सौ पंद्रह वाला रेजिस्टेंस एरिया है, ऊपर ये जो रेजिस्टेंस एरिया है पाँच सौ पंद्रह वाला, पाँच सौ पंद्रह वाला, यहीं से गिरा था। इस बार ये स्टॉक इसको ब्रेकआउट करके सस्टेन कर जाए, यानी कि अगर पोजीशन बनाना है, अगर यहाँ पे इस स्टॉक में पोजीशन बनाना है तो जरूर बन सकता है, कहीं दिक्कत नहीं, लेकिन चार सौ नब्बे के ऊपर बनेगा। पहली बात कितना के ऊपर बनेगा, चार सौ नब्बे, और हमें टारगेट कितने लेने होंगे, वही पाँच सौ पंद्रह वाला। प्रॉफिट बुकिंग का एरिया क्या हो सकता है, पाँच सौ पंद्रह का। ये चीजें आ गया आपके समझ में कि ठीक है हम चार सौ नब्बे के ऊपर पोजीशन बनाएंगे और प्रॉफिट बुकिंग एरिया पाँच सौ पंद्रह का होगा, क्योंकि हम इक्कीस साल पहले वहां से गिरे थे, इक्कीस साल बाद भी गिर सकते हैं। लेकिन अगर ये जवान हो चुका है ये स्टॉक, ये बड़ा हो चुका है ये स्टॉक, ताकतवर हो चुका है स्टॉक, तो इस बार पाँच सौ पंद्रह को भी ये ब्रेक कर देगा और पाँच सौ पंद्रह के ऊपर अगर एक दो दिन वॉल्यूम के साथ ये सस्टेन कर गया तो ये स्टॉक आने वाले समय में आपको एक बड़े रेंज का स्टॉक, बड़े प्राइस का स्टॉक बनता हुआ दिखाई देगा, जैसा मेरा एनालिसिस करता है। इसी तरह से बिरला सॉफ्ट भी मैंने करके दिया हुआ था। आज बिरला सॉफ्ट देखिए तिहत्तर पे रिकमेंड किया था, आज वो बिरला सॉफ्ट साढ़े पांच सौ का हो चुका है। तो ये स्टॉक भी सेम उसी तरह का, ये स्टॉक मैंने कई बार शॉर्ट टर्म कॉल में मैंने आप लोगों को दिया, आप जाके हिस्ट्री देखिए मेरा, मैंने कई दफे शॉर्ट टर्म कॉल इसमें आप लोगों को दिए। और स्टॉक का एक बिहेवियर है, ये एक रेंज में चलता है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये हमेशा एक रेंज बनाता है, उस रेंज का वो ब्रेकआउट करता है। आप कभी भी देखें एक रेंज बनाता है, उस रेंज का वो ब्रेकआउट करता है और हर रेंज के ब्रेकआउट करने के बाद एक नया हाई लगाते हुए यहाँ तक आया। ये हर बार एक रेंज बनाता है, देखिए एक बॉक्स बनाता है, फिर उस बॉक्स को तोड़ता है, फिर उस बॉक्स को तोड़ता है। आप देख रहे हैं बार बार उस बॉक्स को तोड़ता है और उस बॉक्स को तोड़ते हुए अप साइड में जाने की कोशिश करता है। इस बार भी बॉक्स बनाया और उस बॉक्स को तोड़ के ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो नेक्स्ट टारगेट तो हमारा 510 से 515 का होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बड़ा टारगेट मेरे नजर से बड़ा टारगेट 600 675 का भी बन सकता है, जैसा कि एनालिसिस दिख के लग रहा है, चार्ट देख के लग रहा है। लेकिन कब, जब वो 515 के ऊपर सस्टेन करेगा। और क्यों करेगा अगर 515 के ऊपर सस्टेन, तब ऐसे नहीं कि ले लिया आपने तो कहा था 600 650, नहीं, 515 के ऊपर उसको सस्टेन करना पड़ेगा दो से तीन दिन वॉल्यूम के साथ। देख रही है 21 साल पहले का, यहाँ जनवरी 2000 का डेटा दिख रहा है, ये जनवरी 2000 का कैंडल दिख रहा है नीचे, है ना, डेट आपको नीचे यहाँ पे दिखेगा, जनवरी 2000 का ये कैंडल दिख रहा है, 515 का इसने हाई लगाया था। इसके ऊपर सस्टेन होना चाहिए प्राइस के साथ, नहीं तो थोड़ा रिजेक्शन बढ़ सकता है, क्योंकि यहीं पर इक्कीस साल पहले गिरा था, इक्कीस साल बाद फिर गिर सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन इक्कीस साल बाद गिरेगा तो इस बार उतना नहीं गिरना चाहिए, क्योंकि इसने सारा झंझावात को सहन कर लिया, सारे झंझावात को ब्रेक कर दिया है और सह करके नीचे से ऊपर आया है। तो इस बार मेरे ख्याल से उतना गिरावट इसमें नहीं बनेगा। तो 515 के ऊपर अगर ये सस्टेन कर जाए, क्योंकि इसमें चार्ट में ऐसा कुछ भी आपको दिखाने लायक नहीं है कि यहाँ से ये ब्रेक हो रहा है, वहां से ये ब्रेक हो रहा है। एक ही चीज ब्रेक हो सकता है और वो है 21 साल का प्राइस। और 21 साल के प्राइस के बाद जब कोई स्टॉक अपने 21 साल पुराने हिस्ट्री के पास पहुंचेगा तो जाहिर सी बात है कमजोरी के साथ तो आएगा नहीं, ताकत है तभी तो यहाँ तक आया, ताकत रहता ही नहीं तो फिर क्यों आता। तो ताकत के साथ आया, तो ताकत के साथ हमें इसके ताकत को जांचना होगा। कब जांचेंगे? पहले तो 515 के पास तुम 2-3 दिन सस्टेन कर जाओ, और अगर ये गिरता भी है, अगर ये गिरता भी है 515 से, मान लीजिए टारगेट आ जाता है, तो ऊपर से जब इसमें गिरावट स्टार्ट होगा तो इसको कम से कम अपना इस एरिया पे यानी 440 के एरिया पर आके रुकना होगा, फिर 440 के पास से सस्टेन करते हुए इसको ऊपर के साइड में जाना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से ये एक अच्छा साबित हो सकता है स्टॉक आप लोगों के लिए, पोर्टफोलियो के लिए भी, शॉर्ट टर्म के लिए भी एक अच्छा स्टॉक बन सकता है एनआईटी लिमिटेड आने वाले समय के लिए। एक बड़ा चार्ट पर ब्रेक, ब्रेकआउट होता हुआ दिख रहा है। इसके वेबसाइट अगर हम लोग एनआईटी लिमिटेड को अगर चेक करना शुरू करते हैं मान लीजिए, तो देखते हैं क्या करता है एनआईटी लिमिटेड। ये देखिए इसके चल जाते हैं, देखिए ये क्या है, कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कंपनी, यानी सारे कॉर्पोरेट लोगों में ये ट्रेनिंग देता है, किस तरह के प्रोवाइड करता है ये। इसका हालांकि हम लोगों के यहाँ कोचिंग इंस्टीट्यूट भी हम लोग के शहर में, आप लोगों के यहाँ भी होगा।
है ना। तो वहां भी बड़े-बड़े शहर में ये कोचिंग इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करता है। 800 corporate hiring partners across India, seven L P A minimum rupees thousand salary offer to student. अच्छा, स्टूडेंट लोगों के लिए कुछ होगा ये पता नहीं। 3.8 करोड़ लर्नर्स वर्ल्ड वाइड, पूरी दुनिया में देखिए लगभग लगभग 4 करोड़ लोगों को इसने सिखा दिया है और 30 प्लस कंट्री में अभी चल रहा है इसका सारे कोर्सेज वगैरह। यानी ये कोर्सेज प्रोवाइड करती है post graduate program, full stack product, बहुत सारे इंजीनियरिंग तरीके के, सॉफ्टवेयर तरीके के, सब माने पूरा का पूरा IT field में ये काम करता है। तो IT का तो अभी डिमांड है, IT का तो अभी सारे सेक्टर में बूम आया हुआ है, IT sector में डिजिटल, और 2022 में एक डिजिटल थीम जो है, डिजिटल सेक्टर जो आपके लिए रैली दिखा सकता है। तो जब मैं 2022 के लिए स्टॉक्स आपके सामने लेकर आऊंगा तो मे बी एक स्टॉक उसमें ये हो सकता है, क्योंकि डिजिटली और IT sector पर फोकस रहेगा 2022 पर। तो इसको ध्यान में रखना इस I T N I T limited stock को, चूंकि 21 साल का बड़ा ब्रेकआउट हो रहा है, एक बड़े टारगेट के लिए स्टॉक रेडी हो रहा है। तो उम्मीद करता हूँ ये एक छोटी सी जानकारी आपको काफी पसंद आया होगा। फीडबैक देना बिल्कुल ना भूले। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।